क्या है Pakistan की heeramandi का इतिहास, जिस पर Sanjay Leela Bhansali ला रहे हैं Web Series. बॉलीवुड के बेहतरीन फिल्म मेकर Sanjay Leela Bhansali के अपकमिंग प्रोजेक्ट heeramandi के चर्चे हर तरफ हो रहे हैं। heeramandi की एक झलक फिल्म मेकर में बीते दिन सभी के सामने पेश किया है, जिसे देखने के बाद दर्शकों के दिल में इसके बारे में जानने की चाहत बढ़ चुकी है। ऐसे में हम आपको heeramandi के इतिहास के बारे में बताएंगे। फिल्म मेकर Sanjay Leela Bhansali की फिल्में उनका काम और उनकी लगन को बखूबी दर्शाती हैं। जिस फिल्म के साथ Sanjay Leela Bhansali का नाम जुड़ जाए, उस फिल्म को बड़ा और शानदार बनाने की जिम्मेदारी भी मेकर्स के साथ जुड़ जाती है। अपने प्रोजेक्ट पर बारीकी के साथ काम करना कोई Sanjay Leela Bhansali साहब से सीखे, फिर चाहे वो सितारों का पहनावा हो या फिर फिल्मों की शूटिंग के लिए तैयार किए गए बड़े-बड़े आलीशान सेट्स। इसी बीच फिल्म मेकर का अपकमिंग प्रोजेक्ट heeramandi लगातार चर्चे में बना हुआ है। ऐतिहासिक और अनोखी कहानियां देखने के लिए मशहूर Sanjay Leela Bhansali की heeramandi की बीते दिन एक झलक देखने को मिली है, जिसके बाद heeramandi की चर्चाएं काफी ज्यादा तेजी से फैल गई हैं। heeramandi ओटीटी प्लेटफॉर्म netflix पर रिलीज किया जा रहा है। क्या है इसका इतिहास? Pakistan के लाहौर में एक रेड लाइट एरिया है जिसे heeramandi के नाम से जाना जाता है। इतना ही नहीं, इस इलाके को Shahi Mohallah भी कहा जाता है। मिली जानकारी के अनुसार सिख महाराज रंजीत सिंह ने अपने मंत्री हीरा सिंह डोगरा के नाम पर heeramandi का नाम रखा था। मंत्री हीरा सिंह ने यहाँ अनाज मंडी की शुरुआत की थी। Sanjay Leela Bhansali से पहले करण जौहर भी अपनी फिल्म कलंक में इसका जिक्र किया था। heeramandi tawaifों के दुनिया में मशहूर हुआ करती थी। हालांकि बंटवारे से पहले इस कोठे पर हुए प्यार, धोखा और राजनीति के किस्से आज भी मशहूर हैं। heeramandi में एक से बढ़कर एक खूबसूरत महिलाएं रहा करती थी। यहाँ Afghanistan से लेकर Uzbekistan तक की महिलाएं आकर रहती थी। हालांकि वो दौरा ऐसा था कि tawaif शब्द को गंदा नहीं माना जाता था और ना ही इसे गंदी निगाहों से देखा जाता था। मुगल काल में heeramandi में रहने वाली महिलाएं नृत्य, कला, संस्कृति और संगीत से काफी जुड़ा हुआ रहती थी और वो सिर्फ राजा महाराजाओं के सामने ही अपनी कला का प्रदर्शन किया करती थी। लेकिन धीरे-धीरे वक्त ने करवट बदली और मुगल के बाद heeramandi पर विदेशियों का राज शुरू हुआ। विदेशियों के राज में heeramandi की चमक फीकी पड़ने लगी। इन लोगों ने heeramandi का मतलब ही बदल कर रख दिया और विदेशियों ने वहां रहने वाली महिलाओं को वैश्या का नाम दे दिया। heeramandi अब पहले की तरह Shahi Mohallah नहीं रहा। इसकी चमक वक्त के साथ साथ गायब हो गए। अब दिन में ये आम बाजार तो हुआ करता है, एकदम रोजाना की तरह, जहां लोग अपनी जरूरत की चीजें खरीदता है। लेकिन ढलती शाम के साथ साथ ये नजारा पूरी तरीके से बदल जाता है। ये एरिया रेड लाइट एरिया में बदल जाता है और आज ये पूरी तरीके से रेड लाइट एरिया ही माना जाता है। तो दोस्तों, heeramandi के मूवी में हमें क्या कुछ नया और क्या कुछ ज्ञान की चीजें देखने को मिलेगा वो तो वक्त ही बताएगा। बाकी आप कितना एक्साइटेड हैं इस मूवी को देखने के लिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल, हमारे पेज Indian Mirror को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं हूं जैक, मिलूंगा बहुत जल्द ऐसे ही एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।